हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका इस नई वीडियो में। इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं react native interview question का Part 2, ठीक है, जिसके अंदर हम सेकंड क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। तो सेकंड क्वेश्चन है कि components क्या होते हैं, ठीक है, रिएक्ट के अंदर components क्या होते हैं और components की लाइफ साइकिल क्या होती है, ठीक है। तो हम इसके अंदर समझने वाले हैं कि कंपोनेंट क्या है और इसकी लाइफ साइकिल क्या है, ठीक है। तो लाइक सबसे पहले हम समझते हैं कि कंपोनेंट क्या होते हैं, ठीक है। तो कंपोनेंट का एक सबसे, अगर आप लाइक इंटरनेट पर कहीं भी गूगल पे सर्च करते हो, आप डेफिनेशन देखोगे तो काफ़ी बड़ी डेफिनेशन होती है, ठीक है, 10 लाइन की डेफिनेशन है सारी सब कुछ। बट मैं आपको एक अपनी एक ईजी वे में समझाता हूँ जिससे हम लाइक आपको कहीं पे भी एक्सप्लेन कर सकते हो, ठीक है। सबसे पहली चीज़, कंपोनेंट क्या होता है? कंपोनेंट एक ऐसा पीस ऑफ कोड होता है, एक ऐसा पीस ऑफ कोड होता है जिसे हम रीयूज कर सकते हैं, ठीक है, और जो हमेशा एक यूआई रिटर्न करता है, ठीक है, एक यूआई रिटर्न करता है। तो इसे हम बोल सकते हैं कि component is a piece of code which returns a UI, और ओके, जिसका जिसका जब भी हम उस कंपोनेंट को कॉल करेंगे या कुछ भी करेंगे तो रेंडर क्या करेगा, वो यूआई एक रिटर्न करेगा, ठीक है। अगर आप मान लो ये एक कंपोनेंट है, यहाँ पे आप देख रहे हो कि क्या एक रिटर्न कर रहा है, यूआई रिटर्न कर रहा है। चाहे आप क्लास कंपोनेंट बनाओ या फिर आप फंक्शनल कंपोनेंट बनाओ, उसका जो अल्टरनेट जो एक लास्ट में कंक्लूजन है वो क्या है कि वो यूआई रिटर्न करेगा। अब दूसरी चीज़ इसमें समझते हैं कि और क्या होता है, कंपोनेंट क्या होता है, एक जेएसएक्स कॉम्बिनेशन क्या होता है, जेएसएक्स का होता है, ठीक है, जेएसएक्स एक होता है जिसमें मतलब टैग यूज कर रहे हैं, एचटीएमएल और सारे टैग यूज कर रहे हैं, ठीक है। उन टैग को कन्वर्ट कर देते हैं एक एलिमेंट यूआई में, यूआई एलिमेंट में कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है। तो कंपोनेंट क्या है, component is a piece of code which returns JSX as a element of UI, ठीक है। तो ये एक यहाँ पे दूसरा तरीका हो गया समझाने का कि भैया सीधा सा फंडा है कि कंपोनेंट क्या है, पीस ऑफ कोड है जिसे हम रीयूज कर सकते हैं, उसके अंदर जेएसएक्स यूज होता है और वो उस जेएसएक्स का जब यूज करते हैं तो वो कन्वर्ट किस में कर देता है, यूआई में, और इस यूआई को ही हम डिस्प्ले पे देखते हैं, ठीक है। तो कंपोनेंट की तो ये हमारी डेफिनेशन होगी ईजी सी, इसे आप इंटरव्यूअर को ईजी से बता सकते हो, ठीक है। अब दूसरा टर्म, कंपोनेंट की लाइफ साइकिल क्या होती है, ठीक है। तो लाइफ साइकिल को समझने से पहले हमें देखना होगा कि लाइफ साइकिल एक्चुअल में यूज कहाँ पे होती है, life cycle methods जो हैं वो यूज कहाँ पे होते हैं। ये आप देख रहे हो जो अभी डिस्प्ले हो रहा है, ये हमारा क्या है, एरो फंक्शन है या फिर ये फंक्शनल कंपोनेंट है। इसके अंदर life cycle methods use नहीं होते हैं, बट उनकी जो भी एक लाइक उन मेथड को यूज करके जो भी हम टारगेट या फिर एक रिक्वायरमेंट पूरी करते हैं, वो रिक्वायरमेंट यहाँ भी पूरी होती है, बट वो हुक्स के साथ में होती है। तो हमें अगर life cycle methods को अच्छे से समझना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, इस कंपोनेंट को, इस फंक्शनल कंपोनेंट को क्लास कंपोनेंट में चेंज करना होगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको हटाते हैं, आर एन सी ई करके मैं एक क्लास कंपोनेंट बना लेता हूँ, ठीक। तो यहाँ देखोगे कि एक क्लास कंपोनेंट है और इस क्लास कंपोनेंट के अंदर हम देखने वाले हैं क्या, सारे लाइफ साइकिल मेथड्स, सारे मतलब जो भी हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं वो लाइफ साइकिल मेथड्स। ऐसे लाइफ साइकिल मेथड बहुत सारे होते हैं जो मतलब यूज ही नहीं हो रहे, उनका कोई हम एक्सप्लेन नहीं करेंगे। हमें सिर्फ इंटरव्यूअर को कुछ शब्दों में रिप्लाई करना होता है, हमें कोई थ्योरेटिकल बहुत लंबी थ्योरी नहीं देनी होती क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस वो पूछने वाला होता है, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ कि लाइफ साइकिल मेथड में क्या क्या आता है। तो जब भी हम क्लास कंपोनेंट में जाते हैं, पहला लाइफ साइकिल मेथड जो हम समझते हैं वो होता है कंस्ट्रक्टर, ठीक है। एक कंस्ट्रक्टर होता है जिसके अंदर क्या मिलते हैं हमें, प्रॉप्स, और उसके अंदर एक मेथड कॉल करते हैं जो किसका होता है, रिएक्ट क्लास का होता है, रिएक्ट का ही मेथड होता है। क्या होता है ये, एक्चुअली ये सुपर जो कंस्ट्रक्टर है ये क्या जावास्क्रिप्ट का मेथड है, कंस्ट्रक्टर है ये जावास्क्रिप्ट का मेथड, और उसके अंदर सुपर कॉल होता है, ये लेता है एज ए पैरामीटर क्या, प्रॉप्स, ठीक है। अब अगर यहाँ पे मैंने कंस्ट्रक्टर डाल दिया, ठीक, और उसके बाद और अदर मेथड कौन से होते हैं, कंपोनेंट did mount, ठीक, कंपोनेंट did mount, एक होता है कंपोनेंट did update, ठीक, उसके बाद ये रेंडर हो गया। अब हम क्या करते हैं, और एक हो जाता है console dot log, console dot log. तो मान लो यहाँ पे हम कंसोल डॉट लॉग भी डाल के देखते हैं, देखते हैं एरर आएगा या फिर कंसोल डॉट लॉग आएगा या नहीं आएगा, जो भी है, ठीक है। यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग ऐसे नहीं आ रहा है डायरेक्टली, पर हम किसी फंक्शन के अंदर डालेंगे तो आएगा, है ना। ये देखो यहाँ आ रहा है, ठीक है। तो कंसोल डॉट लॉग हो गया, कंसोल डॉट लॉग में यहाँ हम डालेंगे क्या, कंस्ट्रक्टर, जो भी जैसा मेथड है वैसा ही उसका नाम रख देते हैं, और हम पता करते हैं कि एक्चुअल में इस लाइफ साइकिल मेथड में कौन सा मेथड पहले चलता है, जिससे हमारा जो भी कन्फ्यूजन है वो क्लियर हो जाए, ठीक है। यहाँ कंस्ट्रक्टर हो गया। तो हमने क्या किया है, यहाँ पे हर मेथड के अंदर ये भी एक रेंडर भी है लाइफ साइकिल मेथड, तो render, component did update, component did mount, तो यहाँ पे कंपोनेंट did mount का नाम ही यहाँ पे इस पे पेश कर दे रहे हैं, ठीक है। और कंपोनेंट did update का इसके अंदर कर दे रहे हैं और इसके अंदर रेंडर डाल दे रहे हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं कि एक्चुअल में पहले कौन सा कॉल होता है, तो मैं इसको सेव करता हूँ और यहाँ देखता हूँ। सबसे पहले कॉल हुआ कंस्ट्रक्टर, ठीक है।
उसके बाद रेंडर, फिर component did mount. Component did update call नहीं हुआ, क्यों? कंपोनेंट did update कब कॉल होता है? जब ये रेंडर वाला री रेंडर होता है, मतलब यूआई को हम री रेंडर कर रहे हो। री रेंडर कब होता है? जब हम स्टेट की वैल्यू वगैरह अपडेट कर रहे होते हैं, उस केस में ये कंपोनेंट दोबारा से रेंडर होता है, मतलब री रेंडर होता है, उस केस में ये मेथड चलता है, ठीक है। उससे पहले सबसे पहले कंस्ट्रक्टर चलेगा, तभी हम जब भी हम कोई स्टेट वगैरह को इनिशियलाइज करते हैं, यहाँ पे मान लो this dot state, this dot state लेते हैं हम, इस तरीके से यहाँ पे हम जब डालते हैं तो वो यहाँ पे क्यों लेते हैं? क्योंकि इनिशियलाइज वाली जो भी वैल्यू होती है वो यहाँ से स्टार्ट होता है। अगर कंपोनेंट did mount के अंदर इनिशियलाइज करेंगे वो काम नहीं चलेगा, क्योंकि यहाँ से इनिशियलाइज होती चीज़ें। तो इसीलिए सबसे पहले कौन सा चलता है? कंस्ट्रक्टर, ठीक। दूसरा कंस्ट्रक्टर चलने के बाद अगर मान लो आपने ये चला था हमारा, दूसरा ये चला था ना, रेंडर चला था। अब रेंडर दूसरा क्यों चला, लॉजिक बताता हूँ। अगर हमने मान लो यहाँ पे कोई एपीआई लगाई, ठीक, और उस एपीआई के अंदर हमने कोई डेटा सेट करा किसी स्टेट के अंदर, ठीक, और उस स्टेट को हम यहाँ यूआई में यूज़ कर रहे हैं। अब मान लो कि यूआई तो रेंडर हो ही नहीं पाई, तो वो वैल्यू हम किसमें सेट कर रहे हैं फिर? क्योंकि वैल्यू सेट करने के लिए यूआई को पहले रेंडर होना ज़रूरी है ना, है ना। तो इसीलिए पहले रेंडर फंक्शन चलता है, मतलब रेंडर चलता है मेथड, उसके बाद कंपोनेंट did mount चलता है। मतलब जब भी रेंडर हो जाएगा, ये पूरा यूआई रेंडर हो जाएगा, उसके बाद इसके अंदर वैल्यूज गेट करेंगे हम एपीआई से या कहीं से, वो वैल्यूज तब यहाँ स्टेट की हेल्प से अपडेट हो जाएंगी रेंडर्ड यूआई में, पहले से जो रेंडर हो चुकी है उसके अंदर, ठीक है। तो इसलिए सेकंड पे ये चलता है, फर्स्ट पे ये चलता है, ठीक है, थर्ड पे ये चलता है। अब जब भी कंपोनेंट रेंडर होगा, री रेंडर होगा, तब ये फिर चलेगा और ये भी चलेगा, ठीक है। ट्राई करते हैं इसको एक बार, लाइफ साइकिल मैटर चेक करना है तो हमें ट्राई करना पड़ेगा। मान लो ये टेक्स्ट है, इस टेक्स्ट पे मैं क्या करता हूँ, ऑन प्रेस लगा देता हूँ, ठीक, ऑन प्रेस लगा दे रहा हूँ, और थोड़ा सा, ठीक है। और यहाँ क्या करता हूँ मैं, स्टेट ले लेता हूँ कोई भी, मान लो काउंटर ले लिया मैंने, जीरो ले लिया मैंने, ठीक, जीरो ले लिया मैंने काउंटर। और यहाँ मैंने क्या करा, this dot set state, और स्टेट के अंदर क्या काउंटर, काउंटर में क्या करूँगा, this dot state, अरे this dot state dot counter plus one, इसको साइड से हटा दो, इससे आपको क्लियर दिखे, ठीक है। तो जो भी काउंटर है उसमें प्लस वन हो जाएगा पहले वाले से, ठीक है। और यहाँ जो कंपोनेंट टेस्ट है इसके बाद में मैं यहाँ पे प्लस करके यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, काउंटर को अपडेट करता हूँ। This dot counter होगा एक्चुअल में, this dot state dot counter, ठीक है। अब ये बताओ जब ये काउंटर अपडेट होगा तो ये फिर से रेंडर होगा, तो रेंडर चलेगा, ये भी चलेगा और ये भी चलना चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है। अब हम देखते हैं एक बार क्लिक करके, यहाँ पे इसको ओपन कर लेते हैं, क्लिक को नहीं रहा, सेव हो गया, ठीक है, अब सेव हुआ है, ठीक है। अब देखते हैं, क्लिक करा, कहाँ गड़बड़ हो गई, स्टेट, ठीक है, इसको देखते हैं, क्लिक करा मैंने, देखो एक बार फिर से इसे रिफ्रेश कर लेते हैं जिससे कन्फ्यूजन ना हो बिल्कुल भी। कंस्ट्रक्टर चले गया एक बार, रेंडर हो गया, उस पर कंपोनेंट did mount चले गया, ठीक। अब मैंने क्या करा, टेस्ट पे क्लिक करा तो क्या हुआ, कंपोनेंट did mount चला, तो उसके बाद रेंडर चला, रेंडर तो चलेगा ही, कंपोनेंट did update चले गया, ठीक। अब दोबारा से रेंडर चला, कंपोनेंट did update चला, मतलब यहाँ पे एक चीज क्या क्लियर हुई कि कंपोनेंट did mount बार बार नहीं चल रहा, ठीक है, बट कंपोनेंट did update क्योंकि रेंडर बार बार हो रहा है तो ये बार बार चल रहा है, ठीक है, ये कंपोनेंट did update बार बार चल रहा है। अगर इसके अंदर कोई ऐसा लॉजिक लिखा होता जिससे इस स्टेट पे फर्क पड़ रहा होता तो ये भी चलता, तो ये भी चलता, बट इसके अंदर स्टेट से हम कोई भी मतलब नहीं है तो ये नहीं चलेगा, बट कंपोनेंट अपडेट हो रहा है तो ये कंपोनेंट did mount चलेगा। तो अब क्या लॉजिक बना जो हमने बात करी थी, तो क्या लॉजिक था, पहले चलेगा कंस्ट्रक्टर, ठीक, फिर चलेगा रेंडर, फिर चलेगा कंपोनेंट did mount, फिर चलेगा क्या, कंपोनेंट did update, ठीक है। ये, ये चार ऐसे इस तरीके से चलते हैं और यही मेथड हैं जो हमारे मेन हैं, ठीक है। बाकी एक कंपोनेंट will unmount भी होता है, कंपोनेंट will unmount, ये कब चलता है, जैसे मान लो हमने कोई एक कंपोनेंट बनाया, ठीक है, और वो कंपोनेंट हमने बनाया, फिर उसकी विजिबिलिटी और लाइक ऐसे कर रहे हैं, गॉन कर रहे हैं, वो कंपोनेंट अनमाउंट हो रहा है, मतलब खत्म हो रहा है, वो विजुअल नहीं हो रहा है स्क्रीन पे, तब जाके ये एक कंपोनेंट will unmount ये कॉल होगा। बेसिकली ये कॉल नहीं होता, ठीक है, ये वाला ऐसे मतलब ऐसे कॉल नहीं होगा, जब कंपोनेंट खत्म होने को होता है, जब उसकी लास्ट स्टेज होती है तभी ये कॉल होता है कंपोनेंट will unmount, ठीक है। और एक होता है I think component Should update, should component update, ये वाला, ठीक है। ये आई थिंक डेप्रिकेट हो गया आई थिंक ये वाला, ठीक है। बट यही मेथड है और ये मेन मेथड है, तो हमें इनका लॉजिक समझना था कि पहले कौन सा चलता है। अब जब हमें ये पता होगा ना कौन सा पहले चलता है, उसके हिसाब से हम लॉजिक लिख सकते हैं, ठीक है, उसके हिसाब से लॉजिक लिख सकते हैं। मान लो फर्स्ट टाइम हमें कोई भी लॉजिक चलाना है, एक ही बार चलाना है, भाई इसके अंदर डाल दो, बिना कोई कंडीशन के इसके अंदर डाल दो, ठीक। अब हमें लोकली चेंजेस को बार बार कोई भी ऐसी चीज़ है जिसके अंदर हमें कोई ऐसी चीज़ करनी है जो सेकंड टाइम से हमें बार बार करनी है, और क्यों? क्योंकि कंपोनेंट री रेंडर हुआ है, तो वो लॉजिक हम यहाँ डाल सकते हैं कंपोनेंट did update के अंदर, क्योंकि ये आप देख रहे हो यहाँ पे बार बार चल रहा है, ठीक। रेंडर तो जब भी लाइक यूआई री रेंडर होगी तो ये तो चलेगा ही, ये चलेगा ही, तो यहाँ पे भी कुछ ऐसा लॉजिक कर सकते हो जो हमेशा चलाना है। तो इस तरीके से हम लाइफ साइकिल को यूज़ करते हैं और एफिशिएंट बनाते हैं आपको, ठीक है। तो ये था लाइफ साइकिल मेथड्स और कंपोनेंट क्या होते हैं, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं इसके नए क्वेश्चन के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।